Hello guys, कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में हम tvs victor का एयर फिल्टर और स्पार्क प्लग क्लीनिंग करेंगे या फिर एयर फिल्टर को रिप्लेस या स्पार्क प्लग को भी रिप्लेस करेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम घर पे ही ये काम कैसे कर सकते हैं और घर पे ये काम कैसे कर सकते हैं और परफेक्टली कैसे कर सकते हैं, हम इस वीडियो में देखेंगे और जानेंगे। चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप देख रहे हैं BVJ tech motor riders. So first time हम यूज़ करने वाले हैं एक स्पार्क प्लग और ये आप देख सकते हैं ये TVS company का ये ओरिजिनल स्पार्क प्लग है, फिर आप देख सकते हैं। और इसकी अगर हम कॉस्टिंग की बात करें तो 128 रुपीज़ है इसका कॉस्ट। एक बार मैं आपको खोल के भी एक बार दिखा देता हूँ। ये है स्पार्क प्लग, ये है tvs victor का एयर फिल्टर। और इसकी अगर हम कॉस्टिंग की बात करें तो 111 रुपीज़ का आता है ये। और ये ओरिजिनल एयर फिल्टर है, इधर आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल एयर फिल्टर है। ये गाड़ी एक TVS old Victor है और इस गाड़ी में हमको राइट साइड में हमको एयर फिल्टर का बॉक्स मिलता है और इस नट को, इस स्क्रू खोलने से हमको एयर फिल्टर अंदर, और आप नॉर्मल से एक कोई भी स्क्रू ड्राइवर ले सकते हैं। ये इसका साइड पैनल और ये है एयर फिल्टर का बॉक्स। इस बॉक्स में हमको तीन नट्स मिलते हैं, एक इधर और एक इधर और एक इधर। एक तीन नट खोलने में हमको पूरा एयर फिल्टर बाहर आ जाएगा। ये भी सेम हम इस स्क्रू ड्राइवर से कर सकते हैं। तो अभी ये देख सकते हैं ये एयर फिल्टर है और इसको निकालने के लिए हम जस्ट इसको बाहर की तरह खींचे तो ये आ जाता है इजीली। और ये है मेन एयर फिल्टर। और इसकी अगर हम हालत की बात की है तो क्लियरली आप देख सकते हैं किस कंडीशन में है अभी। ये पूरा ब्लैक हो चुका है ये। और ये इसको क्लीन करने से बेहतर है इसको रिप्लेस करना, इसीलिए हम इसको डायरेक्टली रिप्लेस ही कर देंगे क्योंकि ये नॉर्मल सा स्पॉन्ज है तो डायरेक्टली हम इसको रिप्लेस कर देंगे। अभी इस एयर फिल्टर के सेक्शन को हम अच्छी तरीके से क्लीन कर देंगे एक सॉफ्ट कपड़े से। और ये है नॉर्मल एयर फिल्टर का ऊपर का शेल, इसको देख सकते हैं आप। और इसको भी हम एक बार क्लीन कर देंगे।
और इसका रबर है ये, इसको भी हम क्लीन कर देंगे। अभी हम एयर फिल्टर को डायरेक्टली रिप्लेस कर देंगे। इसमें आप देख सकते हैं हमको 3 स्पॉन्जेस मिले हैं इसमें, और इसके क्या क्या ये एडवांटेज है मैं बताता हूँ। एक्चुअली ये बड़ा वाला स्पॉन्ज इसके ऊपर साइड आता है और इसके ऊपर ये वाला स्पॉन्ज आता है और इसके अंदर में ये वाला स्पॉन्ज आता है ऐसा। ठीक है, हम डायरेक्टली फिटिंग कर देंगे इसको। सो फिटिंग करने से पहले हमको इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाना पड़ता है, क्योंकि ऑयल लगाने से थोड़ा पूरा डस्ट पूरा ये स्पॉन्ज अच्छी तरीके से पकड़ लेता है, इसीलिए थोड़ा ऑयल अप्लाई करना ज़रूरी है। आप कोई भी इंजन ऑयल ले सकते हैं। मैं इधर मेरे पास मोटल का पड़ा हुआ है, इसलिए मैं ये इंजन ऑयल ले रहा हूँ। इतना बहुत काफ़ी होता है। आप थोड़ा थोड़ा लगा सकते हैं, इसमें ज़्यादा लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अभी आप इसको देख सकते हैं, मैं थोड़ा ऑयल लगा दिया इसमें और हम डायरेक्ट फिटिंग कर देंगे इसको। आप इसको देख सकते हैं, डायरेक्ट फिट हो गया है प्रॉपरली। ये देखिए, ये डायरेक्ट फिट हो गया है। और ये है पुराना फिल्टर। पुराना और नया में आप फ़र्क देख सकते हैं, ये बहुत ब्लैक हो गया है पोल्यूशन की वजह से। और इसके ऊपर हम ये लगा देंगे और ये भी आप परफेक्टली फिट हो गया है, आप जैसे आप देख सकते हैं। और लास्ट है ये छोटा सा एक चीज़, और ये चीज़ ये इसमें लगेगा और इसको भी हम थोड़ा सा ऑयल में डुबा देते हैं।
ज़्यादा नहीं, हल्के से हम करते हैं इसको और ऐसा। ये हो गया एक पूरा एयर फिल्टर का असेंबली। हम इसको डायरेक्टली असेंबल कर सकते हैं। चलिए वो भी हम देखते हैं। अभी आप ये ब्लैक कलर की रबर को इसमें लगा के डायरेक्टली ऐसा इंस्टॉल कर सकते हैं। और जैसे कि आपको ये वाला एक क्लैम्प मिला है, इसको डायरेक्टली उसके प्लेस में रख दिए तो हमारा पूरा काम हो जाता है। ये देखिए प्रॉपरली एकदम फिट हो गया है। ये है एयर फिल्टर का कैप और इसको देख सकते हैं मैं अच्छी तरीके से इसको क्लीन कर दिया हूँ और डायरेक्ट इसको इंस्टॉल करना ही बाकी है। ऑलरेडी इसमें स्क्रूस है, सो मैं डायरेक्टली फिट कर देता हूँ इसको। अभी हम इस पैनल को डायरेक्ट फिटिंग कर देते हैं और ये स्क्रू इसमें इंसर्ट कर देते हैं। ये आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से ये फिट हो गया है, कोई भी हिल नहीं रहा है इसमें। और अभी हम डायरेक्टली स्पार्क प्लग के भी निकाल के इसकी कंडीशन क्या है देखते हैं। अभी हमको स्पार्क प्लग निकालने के लिए दो टूल्स का ज़रूरत पड़ता है, वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। अभी आप ये दो टूल्स देख सकते हैं, ये एक टूल है और ये एक टूल है, और ये दोनों भी टूल्स हमको किसी भी बाइक में हमको मिलता है और इससे हम डायरेक्टली ये स्पार्क प्लग को निकाल सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, जस्ट मैंने जस्ट राइट साइड की तरह टर्न किया हो और ये निकल आ रहा है ईजिली। और स्पार्क प्लग भी मेंटेनेंस भी बहुत ज़रूरी है एक बाइक के लिए, क्योंकि इसका भी हमको बहुत आइडिया रहना चाहिए, क्योंकि ये स्पार्क प्लग ही मेन होता है और इसकी अगर इसको अच्छी तरीके से मेंटेन नहीं किया तो <clears throat> गाड़ी का एवरेज भी कम हो सकता है। तो अभी ये देखिए, ये पुराना स्पार्क प्लग है और आप देख सकते हैं कितना कार्बन जमा हो गया है इसमें और पूरा ब्लैक हो गया है ये। अभी मैं आपको नया वाला स्पार्क प्लग दिखा देता हूँ और आप ही सोच सकते हैं कि कितना डिफरेंस है इस दोनों में।
अभी हम नया वाला स्पार्क प्लग देखेंगे और इसका क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ, इसका क्वालिटी क्या है, कैसा है बोल के। ये देख सकते हैं, ये नया वाला स्पार्क प्लग है और ये पुराना वाला स्पार्क प्लग है। इस दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। आप इस दोनों को देख सकते हैं। और ये पूरा ब्लैक हो चुका है, ये पूरा वाइट है और इसका स्पेसिंग भी आप देख सकते हैं। और इसको हम डायरेक्ट इंस्टॉल कर देते हैं। आज के भी इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं गाइस। और इस वीडियो में हम देखा है कि एयर फिल्टर को कैसे क्लीन किया और स्पार्क प्लग को कैसे रिप्लेस किया। और अगर आपको ये वीडियो में ज़रा सा भी मज़ा आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी मत जाना, क्योंकि इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए बहुत मेहनत लगता है। और आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। मैं मिलता हूँ आपकी इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं हूँ विनीत वर्मा, साइनिंग ऑफ।